नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों ये वीडियो है केवल इसमें 10 क्वेश्चंस होंगे जो कि खास करके डिफेंस के एग्जाम्स के लिए बनाई गई है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर वन, प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष। प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन थी? ऑप्शन है आपके Shrimati Sucheta Kripalani, option B Rajkumari Amrit Kaur, option C Bimla Devi and option D है आपका मीरा कुमार। तो क्वेश्चन नंबर वन का करेक्ट आंसर होगा option D Meera Kumar. Next question होगा हमारा क्वेश्चन नंबर टू, भारत का पहला गृह मंत्री कौन थे? भारत के पहले गृह मंत्री कौन थे? ऑप्शन है आपके option A Mother Teresa, option B Shri Beni Prasad Verma, option C Sardar Vallabh Bhai Patel and option D है आपका सरोजिनी नायडू। तो क्वेश्चन नंबर टू का करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी सरदार वल्लभ भाई पटेल, ये भारत के पहले गृह मंत्री थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय। तो ऑप्शन है आपके option A doctor C V Raman, option B J J Thomson, option C Kailash Satyarthi and option D है आपका इनमें से कोई नहीं। तो भौतिक विज्ञान में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन है? ऑप्शन से आपके मैं बता चुका हूं आपके लिए। तो क्वेश्चन नंबर थ्री का करेक्ट आंसर है option A C V Raman. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय। चिकित्सा में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? तो ऑप्शन है आपके Subrahmanyan Chandrasekhar, option B Niels Ryberg Finsen, option C doctor Hargobind Khorana and option D है आपका इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फोर का करेक्ट आंसर है option C doctor Hargobind Khorana. तो चिकित्सा के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय डॉक्टर हरगोविंद खुराना थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय। अर्थशास्त्र में जिनके लिए नोबेल पुरस्कार मिला है वो प्रथम भारतीय कौन है? तो ऑप्शन है आपके option A Amartya Sen, option B Rabindranath Tagore, option C Venkataraman Ramakrishnan and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का करेक्ट आंसर होगा option A, option A Amartya Sen. तो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में जिनको पहला नोबेल पुरस्कार मिला था उनका नाम है अमर्त्य सेन। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप इस वीडियो की pdf फाइल को भी डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो और चैनल को आप अगर लाइक करते हैं तो हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें।
और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन हैं? भारत के प्रथम सिख प्रधानमंत्री कौन थे? तो ऑप्शन है आपके, option A doctor Manmohan Singh, option B Vishwanath Pratap Singh, option C Chandrashekhar Singh and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो सही आंसर होगा वो है option A doctor Manmohan Singh. तो भारत के जो सिख प्रधानमंत्री थे पहले, उनका नाम है doctor Manmohan Singh. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन, नोबेल पुरस्कार प्राप्त भारतीय प्रथम भारतीय महिला। नोबेल पुरस्कार प्राप्त प्रथम भारतीय महिला कौन है? ऑप्शन हैं आपके, option A Uma Bharti, option B Sushmita Sen, option C Indira Gandhi and option D Mother Teresa. तो क्वेश्चन नंबर सेवन का करेक्ट आंसर होगा option D Mother Teresa. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर एट, भारत रत्न प्राप्त करने वाली पहली महिला कौन है? तो ऐसी कौन सी महिला हैं जिनके लिए भारत में सबसे पहले भारत रत्न दिया गया? ऑप्शन हैं आपके, option A Shrimati Bachendri Pal, option B Shrimati Sucheta Kripalani, option C Shrimati Indira Gandhi and option D इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर एट का करेक्ट आंसर है option C Shrimati Indira Gandhi. Next question है हमारा क्वेश्चन नंबर नाइन, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे में तीनों क्षैतिज पट्टियां किस अनुपात में रहते हैं? तो हमारा जो राष्ट्रीय ध्वज है जिसको हम तिरंगा बोलते हैं, उसमें जो तीनों क्षैतिज पट्टियां हैं अलग अलग कलर की, वो किस अनुपात में रहते हैं? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो करेक्ट आंसर होगा आपका वो होगा ऑप्शन ए एक अनुपात एक अनुपात एक। तो एक अनुपात एक अनुपात एक के अनुपात में ये तीनों कलर जो हैं वो रहते हैं। तो आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन होगा क्वेश्चन नंबर टेन, राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे का गहरा केसरिया रंग क्या दर्शाता है? तो हमारे तिरंगे में जो गहरा केसरिया रंग होता है वो क्या दर्शाता है? ऑप्शन है आपके ताकत और साहस, ऑप्शन बी शांति और सत्य, ऑप्शन सी विकास और उर्वरता एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर टेन का करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए ताकत और साहस। तो केसरिया रंग जो होता है वो ताकत और साहस का प्रतीक होता है। तो ये थी हमारी वीडियो। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों, कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।